इसको भी आप देख सकते हैं, ध्यान से देखने पर आपको समझ में आएगा। इसको भी दो मुंह नहीं है, एक ही मुंह है, जो अपना मुंह बहुत छुपा रहा है अंदर। ये बहुत शर्मीला सांप होता है, इसलिए अपना मुंह जो है अंदर ढक देता है। जैसे हमने इसको रिलीज़ किया, इसने अपना फन फैलाया और काटने की फिराक में है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम आकाश जाधव और आप देख रहे हैं sarpmitra akash jadhav YouTube channel. आप देख सकते हैं कल रात से हमने कुछ सांप रेस्क्यू किए हैं। ये सांप हम यहाँ पर पर्यावरण में रिलीज़ कर रहे हैं। मेरे हाथ में जो सांप है कॉमन वुल्फ स्नेक, ये जहरीला नहीं होता। हिंदी में कौड़िया वाला सांप, मराठी में कौड़िया सांप। ये बिना जहर वाला सांप है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इसको रिलीज़ कर रहा हूँ, रिलीज़ कर दिया। ये दूसरा कॉमन ट्रिंकेट स्नेक, ये भी बिना जहर वाला सांप है। इंग्लिश में कॉमन ट्रिंकेट स्नेक, हिंदी में अलंकृत, मराठी में तस्कर। तो दोस्तों सांपों को पर्यावरण में बचाए रखना ज़रूरी है, क्योंकि सांप पर्यावरण का एक हिस्सा है। इसलिए हम सांपों को गांव शहर में, घर में जो सांप निकलते हैं उनको पकड़ करके सुरक्षित जगह पर पर्यावरण में, फॉरेस्ट में रिलीज़ करते हैं। तो चलिए अगले सांप देखते कौन से हैं। तो इसमें धामन धामन सांप देखिए कितना फुर्तीला। ये दूसरा वाला धामन, इसमें दो धामन सांप थे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इन सांपों को यहाँ पर मैं रिलीज़ कर रहा हूँ। धामन, हिंदी में धामन, मराठी में धामन, हिंदी में एक और नाम है घोड़ा पछाड़ और इंग्लिश में इंडियन रैट स्नेक। ये बड़े बड़े लंबे लंबे सांप होते हैं और बहुत ज़्यादा फुर्तीले होते हैं। ये जहरीले नहीं है, धामन सांप जहरीला नहीं होता, लेकिन काटता बहुत जोर का है, ठीक है। तो पकड़ने की बिल्कुल कोशिश ना करें। जो प्रोफेशनल है, जो सर्पमित्र है, वही सांपों को पकड़े। कोई साधारण व्यक्ति सांपों को पकड़ने की कोशिश ना करे। तो दो धामन सांप यहाँ पर हमने रिलीज़ किए और आगे देखते कौन सा है। छोड़ो उसको। ये भी धामन सांप है, अभी जो रिलीज़ किए उसी के प्रजाति का छोटा है। कितना फुंकार रहा है, छोटे बहुत ज़्यादा आक्रामक होते हैं। तो चलिए इसको भी यहाँ पर रिलीज़ करता हूँ। भाग गया। चलिए आगे देखते हैं और कौन से सांप है। दोस्तों हम लोग जो है Ahmednagar में काम करते हैं सांपों को बचाने का। Ahmednagar में कहीं भी घर में, घर के आसपास, कुएं में, खेत तालाब में सांप गिरता है तो आप हमें स्क्रीन पर दिए नंबर पर संपर्क करें, लेकिन सांपों को मारे नहीं। हम हैं सांप पकड़ने के लिए गांव में, घर में, घर के आसपास, खेत तालाब में, कुएं में, कहीं पर भी सांप हो वो पकड़कर हम सुरक्षित जगह पर इस तरह पर्यावरण में रिलीज़ करते हैं।
तो ये देख सकते हैं आप, इसमें कोबरा सांप थे, एक बहुत बड़ा कोबरा सांप है, एक छोटा है। तो आप देख सकते हैं कितना आक्रामक ये कोबरा, जैसे हमने इसको रिलीज़ किया इसने अपना फन फैलाया और काटने की फिराक में है। चलिए पहले छोटे वाले को रिलीज़ करता हूँ मैं। ये देखिए अभी ये सांप भी, तो दोस्तों ये सांप भी हम यहाँ पर रिलीज़ करने वाले हैं पर्यावरण में। ये कोबरा रिलीज़ किया हमने और ये कोबरा बहुत बड़ा कोबरा है, ये देख सकते हैं आप, और काफ़ी तेज़ी से फुंकार रहा है। इसको थोड़ा दूर छोड़ता हूँ ताकि वापस ना घूम के आए, ये काट सकता है। चला गया। देखिए पत्ते कैसे हिल रही है इसके, देखिए किस तरह पत्तियाँ हिल रही है। चलिए आगे भाग गया ये, और देखते कौन सा है। अरे बाप, रेड सैंड बोआ, इसमें दो रेड सैंड बोआ सांप है। आप देख सकते हैं भारत देश में इस सांप के ऊपर बहुत ज़्यादा मिथ है, यानी अंधविश्वास है। जैसे कि लाखों करोड़ रुपए मिलना, आपने सुना होगा, दो मुँहे सांप के करोड़ रुपए मिलते हैं, पच्चीस करोड़ रुपए तक मिलते हैं, ऐसा दावा किया है कि किन किन लोगों ने। तो दोस्तों ये सांप ऐसा कुछ भी नहीं है, इन सांपों को दो मुँह होते ही नहीं, पहली बात। सच और झूठ आपके सामने ही है। ये उसका पूंछ और ये इसका मुंह, ये देख सकते हैं आप, ये इसका मुंह है और ये वाला जो है लेफ्ट हाथ में, ये इसका पूंछ है। पूंछ और मुंह समान है। ये ज़्यादातर सांप खेत में रहते हैं, ज़मीन में रहते हैं। जब ज़मीन में जाते हैं तब पूंछ की तरफ से जाते हैं, पूंछ की तरफ से बाहर आ सकते हैं। इसलिए लोगों को क्या लगता है, सांप पूंछ की तरफ से चल रहा है इसलिए ये दो मुँहा सांप है, ऐसा लगता है। लेकिन इसको दो मुंह होते ही नहीं। छः महीने से इस इस मुंह से चलना, छः महीने से इस मुंह से चलना, ये भी एक अंधविश्वास है, ऐसा भी कुछ होता नहीं। ये दो मुँहा सांप इसलिए इसको कहा जाता है क्योंकि ये दो मुँह सांप की तरह इसका मुंह दिखाई देता है, इसलिए इस सांप को दो मुँह कहा जाता है हिंदी में। इंग्लिश में रेड सैंड बोआ। ये बिना जहर वाला सांप है, इससे कोई खतरा नहीं होता है। खेतों के लिए सांप बहुत अच्छा है, लेकिन किसान लोग मारते हैं। किसानों ने कभी भी इस सांप को आपके खेत में दिखाई देता है तो मारे नहीं, उसको वैसे ही रहने दें, क्योंकि खेत के लिए बहुत अच्छा है। ठीक है, ये चूहों का खात्मा करता है, खेत भी इससे अच्छा रहता है। इसके ऊपर लाखों करोड़ रुपए मिलने वाली बात एक मिथ है, अंधविश्वास है। कभी भी ऐसे अंधविश्वास पर विश्वास ना रखें। आपके घर के आसपास ऐसा सांप दिखाई देता है, खेत में दिखाई देता है, उसको पकड़कर ना रखें। पैसों की लालच में आप सांप की जान गंवा देते हो और आपको जेल भी हो सकती है, क्योंकि हर कोई सांप हो, यही नहीं, भारत देश का कोई भी सांप हो, अगर आप हम पकड़ के रखते हैं तो हम पर केस बन सकता है, क्योंकि सांपों के प्रोटेक्शन के लिए उन्नीस सौ बहत्तर अंतर्गत कायदा किया गया है, जिसके कि हम ऐसे सांप पकड़ कर रखते हैं। यही नहीं, और कोई भी सांप हो, चाहे वो बिना जहर वाला हो, जहरीला हो, आप उसको पकड़ कर रखते हो तो आप पर केस बन सकता है। तो दोस्तों इसको रिलीज़ करता हूँ मैं। आप देख सकते हैं ये किस तरह आगे आगे बढ़ेगा। ये बहुत धीमा सांप होता है, बहुत ही ज़्यादा धीमा। तो ये भी आगे बढ़ेगा, देखिए। चलो अपने पर्यावरण में आज़ाद है। और एक थोड़ा सा भूरा है, वो हल्का सा काला था, थोड़ा सा भूरा दिखाई दे रहा है। इनमें थोड़ा थोड़ा अंतर होता है, हल्के से काले दिखाई देते हैं, हल्के से भूरे लाल दिखाई देते हैं। इसको भी आप देख सकते हैं, ध्यान से देखने पर आपको समझ में आएगा। इसको भी दो मुंह नहीं है, एक ही मुंह है, जो अपना मुंह बहुत छुपा रहा है अंदर। ये बहुत शर्मीला सांप होता है, इसलिए अपना मुंह जो है अंदर ढक देता है। और ये देख आप सकते हैं आप लेफ्ट हाथ में जो है, लेफ्ट हैंड में इसका ये पूंछ है। और ये आप सोच रहे होंगे कि ये खुरदुरा क्यों है, ठीक है, जैसे लग रहा है घाव है इसको, लेकिन ये घाव नहीं है। ये सांप पूंछ के जरिए से ज़मीन में जाता है, ज़मीन से बाहर आता है, इसलिए यहाँ पर इस तरह खुरदुरा होता है और घाव जैसा हो जाता है। और कभी भी कोई भी बोल दे इस सांप को दो मुँह हैं, उस व्यक्ति को मेरा ये वीडियो दिखाइए। एक सांप तो मैंने रिलीज़ किया आपसे आपके सामने। अगर इस पर लाखों करोड़ों रुपए मिलते तो मैं अब तक अरबपति बन जाता, क्योंकि मैंने ऐसे सांप पकड़कर कितने सारे सांप ऐसे जंगल में रिलीज़ किए हैं। तो ऐसे अफवाह पर, ऐसे मिथ पर, ऐसे अंधविश्वास पर बिल्कुल विश्वास ना रखें, क्योंकि दोस्तों मैं फिर एक बार कह रहा हूँ, आप अगर ऐसा सांप पकड़ के रखोगे पैसों की लालच में, सांप की जान चली जाती है, क्योंकि इसको खाने पीने को नहीं मिलता। आप इसको एक एक महीना रख रखोगे घर में पैसों की लालच में, तो इस सांप की जान जा सकती है। तो सांपों को बचाए, सांपों को मारे नहीं। आपके नज़र में कोई ऐसा आता है कि किसी ने ऐसा सांप पकड़ के रखा है, तो आप तुरंत अपने डिस्ट्रिक्ट में, अपने आपके ज़िला में जो भी वन विभाग है उनसे संपर्क करके उसका कॉन्टैक्ट नंबर या फिर उसका पता बता दीजिए। लेकिन सांपों को बिल्कुल नहीं मारे, चाहे यही सांप हो चाहे दूसरा कोई भी सांप हो, बिल्कुल सांपों को मारे नहीं। दोस्तों सांप पर्यावरण का एक हिस्सा है, एक नेचर का हिस्सा है, इन्हें पर्यावरण में बचाए रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं फिर एक बार बोल रहा हूँ दोस्तों, इस सांप को दो मुंह होते नहीं। इस पर लाखों करोड़ रुपए या पच्चीस करोड़ तक किसने किसने दावा किया है, ये सब झूठ है, एक अंधविश्वास है। इसको दो मुंह होते नहीं। और ये देख आप सकते हैं आप लेफ्ट हाथ में जो है, लेफ्ट हैंड में इसका ये पूंछ है। और ये आप सोच रहे होंगे कि ये खुरदुरा क्यों है, ठीक है, जैसे लग रहा है घाव है इसको, लेकिन ये घाव नहीं है। ये सांप पूंछ के जरिए से ज़मीन में जाता है, ज़मीन से बाहर आता है, इसलिए यहाँ पर इस तरह खुरदुरा होता है और घाव जैसा हो जाता है। और कभी भी कोई भी बोल दे इस सांप को दो मुँह हैं, उस व्यक्ति को मेरा ये वीडियो दिखाइए। एक सांप तो मैंने रिलीज़ किया आपसे आपके सामने। अगर इस पर लाखों करोड़ों रुपए मिलते तो मैं अब तक अरबपति बन जाता, क्योंकि मैंने ऐसे सांप पकड़कर कितने सारे सांप ऐसे जंगल में रिलीज़ किए हैं। तो ऐसे अफवाह पर, ऐसे मिथ पर, ऐसे अंधविश्वास पर बिल्कुल विश्वास ना रखें, क्योंकि दोस्तों मैं फिर एक बार कह रहा हूँ, आप अगर ऐसा सांप पकड़ के रखोगे पैसों की लालच में सांप की जान चली जाती है, क्योंकि इसको खाने पीने को नहीं मिलता। आप इसको एक एक महीना रख रखोगे घर में पैसों की लालच में तो इस सांप की जान जा सकती है। तो सांपों को बचाए, सांपों को मारे नहीं। आपके नज़र में कोई ऐसा आता है कि किसी ने ऐसा सांप पकड़ के रखा है तो आप तुरंत अपने डिस्ट्रिक्ट में, अपने आपके ज़िला में जो भी वन विभाग है उनसे संपर्क करके उसका कॉन्टैक्ट नंबर या फिर उसका पता बता दीजिए। लेकिन सांपों को बिल्कुल नहीं मारे, चाहे यही सांप हो चाहे दूसरा कोई भी सांप हो, बिल्कुल सांपों को मारे नहीं। दोस्तों सांप पर्यावरण का एक हिस्सा है, एक नेचर का हिस्सा है, इन्हें पर्यावरण में बचाए रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं फिर एक बार बोल रहा हूँ दोस्तों, इस सांप को दो मुंह होते नहीं। इस पर लाखों करोड़ रुपए या पच्चीस करोड़ तक किसने किसने दावा किया है, ये सब झूठ है, एक अंधविश्वास है। इसको दो मुंह होते नहीं। छः महीने से इस मुंह से चलना, छः महीने से इस मुंह से चलना, ये भी एक अंधविश्वास है। इसको एक ही मुंह होता है और एक ही तरफ से आगे रेंगते हुए चलता है। बस कभी कभार ये पूंछ की तरफ उल्टा भी चल सकता है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इसको भी यहाँ पर मैं रिलीज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं आपके सामने ही पहला तो रिलीज़ किया, कब का वो भाग चुका होगा। और यहाँ पर तो अभी खोजेंगे भी तो भी मिलेगा नहीं, क्योंकि सब हरियाली है यहाँ पर। ठीक है, तो इसको भी यहाँ पर मैं रिलीज़ करूँगा। और दोस्तों ये मैंने बताया काफ़ी धीमा सांप होता है, बहुत ही ज़्यादा धीमा। अभी मैं इसको टच कर रहा हूँ, भागने का प्रयास कर रहा हूँ, तभी ये अंदर नहीं भाग रहा है, देखिए। ठीक है, अपने आप चला जाएगा। दोस्तों ये वीडियो और ये जानकारी अगर अच्छी लगती है आपको, अपने दोस्तों को शेयर करें। दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसा लगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन ज़रूर दबाएं।